Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं Aniket Aggarwal. एंड nepal ने रिसेंटली बैन कर दिया है सभी के सभी इंडियन न्यूज़ चैनल्स को। इसी को हमने डिस्कस करना है, क्या इसके इम्प्लीकेशंस होंगे india के ऊपर, वो सब भी हम देखेंगे। प्लस nepal और india के जो रिलेशंस हैं जिनमें काफ़ी ज़्यादा तनाव, काफ़ी ज़्यादा दूरियां हमें देखने को मिल रही हैं, उसमें किस तरह से ये बढ़ोतरी करेगा उसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे। ये जी एस टू के अंदर आपका पार्ट फॉल करेगा। एंड इनका जो मेन रीज़न है वो है baseless propaganda against the government and PM Oli. तो इन्होंने कहा है कि india की जो गवर्नमेंट है वो बेसलेस प्रोपेगेंडा करती है, अगेंस्ट बोलती है nepal के, nepal के प्राइम मिनिस्टर के एंड सो ऑन। हमारे तीन नए बैचेस शुरू हो रहे हैं कंप्लीट प्रिपरेशन ऑफ यूपीएससी के लिए 13th July से। एंड इसके अंदर आपको हिंदी का बैच मिल जाएगा, इंग्लिश का बैच मिल जाएगा और बायलिंगुअल बैच भी मिल जाएगा। तो आप किसी भी तरीके से इसको सब्सक्राइब कर सकते हो। एंड हमारे जो प्राइसेस हैं वो भी काफ़ी अफोर्डेबल हैं। जितना लॉन्ग टर्म आप प्लान लेते हैं उतना ही आपको अच्छा डिस्काउंट मिल जाता है। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपको मेरे ये वीडियोस अच्छे लगते हैं, मेरा कंटेंट अच्छा लगता है एंड आप मुझसे पर्सनल गाइडेंस चाहते हैं तो आप अनअकैडमी का प्लस सब्सक्रिप्शन ज़रूर खरीदिए। आप इसे एक महीने के लिए खरीद सकते हैं, तीन महीने के लिए ले सकते हैं, सिक्स मंथ्स ले सकते हैं और ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर मंथ्स का भी ले सकते हो। एंड जब भी आप सब्सक्रिप्शन को लो तो आप मेरा कोड यूज़ करो जो कि है ए एन आई सेवन। इससे क्या होगा, आपको टेन परसेंट एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा एंड मेरा भी कुछ हेल्प हो जाएगा। So if you want to support me तो आपको ये सब्सक्रिप्शन मेरे डिस्काउंट कोड से लेना चाहिए। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो हम वीडियो के एंड में डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आप ट्वीट देख सकते हो बिष्णु रिमाल का। बिष्णु रिमाल कौन है? ये चीफ एडवाइजर हैं प्राइम मिनिस्टर के nepal के। The new stories comments coming from Indian media against government and prime minister of Nepal are highly objectionable, thus condemnable. यानी कि जो भी स्टोरीज दिखाई जा रही हैं इंडियन मीडिया के अंदर या india news चैनल के अंदर, जो भी डिबेट्स हो रही हैं, जो भी न्यूज़ दिखाई जा रही है, वो एक प्रोपोगंडा की तरह है, वो बहुत ज़्यादा टारगेट कर रही हैं, डिफेमेटरी हैं हमारे नेशन के लिए, हमारी गवर्नमेंट के लिए, प्लस हमारे प्राइम मिनिस्टर के लिए। तो इनका हम पुरजोर जो है ऑब्जेक्शन करते हैं एंड तिरस्कार करते हैं। Such reports do not care about the basic ethics of journalism. And जो इंडियन जर्नलिस्ट है उनके ऊपर भी इन्होंने कहा कि ये जो जर्नलिस्ट बने बैठे हैं इनके अंदर एक बेसिक एथिक्स नहीं है कि आप किसी हाई डिग्निटरी के बारे में बात कर रहे हो और तो आपको रिस्पेक्ट से बात करनी चाहिए एंड सो ऑन। तो इसी चीज़ को बेस बना के इन्होंने इस चीज़ को ट्वीट भी किया है। एंड आपको पता है कि आजकल सोशल मीडिया इतना ज़्यादा प्रोमिनेंट हो चुका है कि जो आपका ट्वीट होता है it is like an official statement, ठीक है। तो ऑफिशियल स्टेटमेंट की तरह ही इसमें आ, हमारे किसी भी देश के साथ रिलेशंस जो हैं, संबंध जो हैं, वो दिखाई देते हैं। तो इस ट्वीट को हमने देखा, जो विष्णु रामपाल हैं, chief adviser to PM KP Sharma Oli, कि इंडियन मीडिया एक ऑब्जेक्शनेबल तरह से बात कर रही है। एंड इसके अलावा अभी तक कोई ऑफिशियल ऑर्डर पास नहीं हुआ है इस बैन को लेकर के। तो अभी आप कह सकते हो एक अनऑफिशियल तरह से ही सभी चैनल्स वगैरह को बैन किया गया है। अभी ऑफिशियली कुछ भी nepal में नहीं हुआ है। और जो आपके nepal के ऑपरेटर हैं ध्रुव शर्मा मेगा मैक्स टीवी के, उन्होंने कहा है कि we have turned off all the signals of Indian channels from his this evening. तो जितने भी इंडियन चैनल्स हैं उन सभी को टेम्परेरीली हमने ऑफ कर दिया है डिस्पाइट नो ऑफिशियल ऑर्डर्स।
The move came after former Deputy Prime Minister and spokesperson of the ruling Nepal Communist Party NCP, आपको पता है कम्युनिस्ट पार्टी अभी nepal के अंदर रूल कर रही है एंड इसीलिए इसकी चाइना के साथ क्लोजनेस है। Said baseless propaganda by Indian media against the Nepal government and our PM should stop. तो इन्होंने कहा था कि जो भी बेसलेस प्रोपेगेंडा इंडियन मीडिया चला रही है उस पूरी को हमें स्टॉप करना है, बंद करना है। तो इसी के बाद से मेगामैक्स टीवी ने सभी इंडियन चैनल्स को ब्लॉक कर दिया है, बंद कर दिया है। उन्होंने आगे भी कहा कि it has crossed all the limits, this is getting too much and stop with this nonsense. तो काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो कड़े शब्दों में हमें देखने को मिल रहा है, आलोचना हो रही है इंडियन मीडिया की, इंडियन चैनल की, इंडियन जर्नलिज्म की एंड जर्नलिस्ट एथिक्स की। तो एथिक्स यहाँ पे भी अगेन आपका बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट बन जाता है कि क्या हमारी मीडिया जो है वो किसी भी चीज़ को दिखाती है तो एथिक्स को क्रॉस कर जाती है, क्योंकि हम देखते हैं बहुत बार मीडिया खुद ही असैसिनेशन करने लग जाती है, करेक्टर असैसिनेशन करने लग जाती है किसी भी पर्सन का या किसी भी एक्यूज्ड का। तो मीडिया ट्रायल्स बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो गए हैं। किसी भी बंदे के बारे में अभी कोई सबूत नहीं है, कुछ नहीं है, सिर्फ एक्यूजिशन आया है, एफआईआर हो रही है या इन्वेस्टिगेशन चल रही है एंड मीडिया खुद ही उसका करेक्टर असैसिनेशन कर देती है या उसके खिलाफ कोई अपने आप से ही जांच शुरू कर देती है कि इस बंदे ने ये किया, इस बंदे ने ये किया, हमने स्टिंग ऑपरेशन में ये पकड़ा एंड सो ऑन। तो जुडिशरी का रोल आप खुद ही ले रहे हो, मीडिया ट्रायल कर रही है एंड उसमें अगर वो पर्सन इनोसेंट बाद में पाया जाता है तो उसकी बहुत ज़्यादा बेइज्जती हो जाती है, डिफेमेशन हो जाती है, जिससे उसका समाज में रहना मुश्किल हो जाता है। तो सपोज करिए कोई रेप एक्यूज्ड है या कोई और किसी चीज़ तरह का एक्यूज्ड है जिसको आपने बहुत ज़्यादा डिफेम कर दिया इस तरह से मीडिया में एंड बाद में पता चला कि वो पर्सन इनोसेंट था। तो इस तरह से मीडिया एथिक्स जो है हमारे india में काफ़ी ज़्यादा डाउनग्रेड हो गए हैं, ये हमें कई सालों से देखने को मिल रहा है। प्लस अब यही चीज़ बाहर के दो देश वाले यानी कि nepal का जो कंट्री है, लोग हैं, मिनिस्टर्स हैं, वो भी इसी चीज़ को उठा रहे हैं। तो हमारे जर्नलिज्म के ऊपर आप कह सकते हैं थोड़ा सा धक्का है। तो हमारे जर्नलिस्ट को कम से कम एक मिनिमम स्टैंडर्ड ऑफ एथिक्स जो है वो मेंटेन रखना चाहिए, किसी भी चीज़ को दिखाते हुए, किसी भी न्यूज़ को शो करते हुए, किस तरह के वर्ड्स का इस्तेमाल कर रहे हो, किस पर्सन के बारे में बात कर रहे हो एंड सो ऑन। एंड इस ट्वीट को हम ऑलरेडी देख चुके हैं। तो इस टॉपिक में से आपको जो क्वेश्चन बन सकता है वो मेंस का बन सकता है बेस्ड ऑन मीडिया ट्रायल्स या जर्नलिस्ट एथिक्स किस तरह के होने चाहिए, उनके ऊपर आपका क्वेश्चन जो है वो बन सकता है। सो अब आपकी एक्टिविटी आज की यही रहेगी कि आपको 150 वर्ड्स के अंदर इसके ऊपर एक शॉर्ट आंसर लिखना है एंड शॉर्ट आंसर को आप मुझे सेंड कर सकते हो ऑन Telegram. Telegram ग्रुप है at the rate study time Y T and साथ ही आप Telegram चैनल जो हमारा अनअकैडमी का है उसको भी नीचे दिए गए लिंक से सब्सक्राइब कर सकते हो। आपके आंसर भेजने के कुछ टाइम बाद ही मैं चाहूँगा कि उसको इवेल्युएट कर दूँ और आपको जल्द से जल्द उसकी फीडबैक भी प्रोवाइड कर दूँ। So thank you for watching this video, have a nice day. तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि आप अपने फेवरेट टीचर से सीख सकते हैं। तो इसके अंदर कोई टीचर्स के ऊपर बंदिश नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं और आपको वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाने वाले सर जो हैं वो अच्छे लगते हैं और उनका पॉलिटी आपको समझ में भी आता है, लेकिन हो सकता है इकोनॉमिक्स या हिस्ट्री या कोई और सब्जेक्ट है जो आपको नहीं समझ में आता या आप उन टीचर से नहीं समझना चाहते, किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं। तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है, कहीं और जाना पड़ता है। लेकिन अनअकैडमी प्लस में ऐसा नहीं है। आपको जिस भी टीचर से जो सब्जेक्ट समझ में आता है आप उससे वो पढ़ सकते हैं। तो आपने ए सब ए टीचर से सपोज कीजिए पॉलिटी पढ़ा, आपको अच्छा लगा, लेकिन ए टीचर का ज्योग्राफी आपको अच्छा नहीं लगा, तो आप किसी और बी टीचर के पास जाकर भी उस सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं और उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी मर्जी बार टीचर्स को स्विच कर सकते हैं। अपने हिसाब से जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ टीचर्स लगता है आप उनके जो लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे बैठे आराम से पूरा कर सकते हैं। सेकंड, यहाँ पे आपको डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं, तो यानी कि आपके सारे डाउट्स जो हैं वो टू द पॉइंट बिल्कुल साथ के साथ ही निपटारा कर दिया जाता है, तो निप इन द बड हो जाता है, ताकि कोई भी डाउट ऐसा ना हो जो लिंगर ऑन करता रहे और बाद में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, रिवीजन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आए, तो आपके सारे डाउट्स को स्पेसिफिक सेशंस के अंदर कम्प्लीटली कवर कर दिया जाता है। अगेन, जो बहुत बार आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उसमें ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपका क्लियरिंग डाउट सेशन चलता रहेगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते रहेंगे। उसके बाद आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मल्टीपल जो courses हैं वो मिल जाते हैं और आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाता है पूरी अनअकैडमी लाइब्रेरी का। तो सपोज़ कीजिए आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं एंड आईएएस की भी तैयारी कर रहे हैं। अब आईएएस के बीच में आपके यूपी पीसीएस का एग्जाम निकल आता है, तो उस टाइम पे आपको यूपी पीसीएस के लिए कोई स्पेसिफिक courses देखने हैं, स्पेसिफिक लेक्चर्स देखने हैं, तो आप वो भी इसी सब्सक्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन आपको अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी बेसिकली करा रही है, तो एक ही सब्सक्रिप्शन से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो अगेन अगर आप अच्छे से इसका फ़ायदा उठाएं तो आप मल्टीपल एग्जाम्स भी क्रैक कर सकते हैं और जो आपकी बेस्ट जो आपको जॉब लगती है आप उसको रख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको बिना डबल पैसे खर्च किए आपकी अच्छे से सारी तैयारी हो जाती है। एंड अगेन घर बैठे बैठे, क्योंकि घर बैठे बैठे एक बहुत बड़ा कंफर्ट है और आपके बहुत सारे पैसे बचते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं तो आपका एक तो आने जाने का खर्चा लगता है उसमें, उसके बाद कई बार पार्किंग फ़ीस लगती है, उसके बाद अगर आप किसी दूर अपने आप गांव में रहते हैं या आपके शहर के आसपास कोई कोचिंग नहीं है तो आपको जाके रहना पड़ता है, उसमें आपका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ जाता है, आपका खाने का, रहने का और अन्य चीज़ों का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो सारे के सारे आपके खर्चे इसमें दूर हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे रियल टाइम इंटरेक्शन है टीचर्स के साथ, तो ऐसा नहीं है कि वीडियोस चल रही हैं तो आप टीचर से बातचीत नहीं कर सकते या उनसे जुड़ नहीं सकते, बल्कि यहाँ पे आपका जो कनेक्ट है वो अच्छे से होता है। आप लाइव चैट के अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, टीचर साथ के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद आप पर्सनलाइज डाउट सेशंस ले सकते हैं जिसके अंदर आप टीचर से बात कर सकते हैं। तो टीचर्स के साथ आपका इंटरेक्शन जो है वो पूरा अच्छे से रहेगा, जैसे कि आपका ऑफलाइन क्लासेस में रहता है। तो आप इस चीज़ को तो बिल्कुल मन से निकाल दीजिए कि टीचर्स के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा या डाउट्स जो है वो बच जा रहे हैं, डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे। इसके अलावा आपको यहाँ पे अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज मिलेगी। तो एग्जाम से पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपने कितने टेस्ट किए, क्योंकि जितने टेस्ट किए और स्पेशली जो हम टेस्ट में गलत करते हैं चीज़ें वो हमें ज़रूर याद रह जाती हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर की जो गलतियां हैं वो आपकी बार बार रिवाइज होंगी, तो आपको अलग से टेस्ट सीरीज़ के लिए कोई पेमेंट नहीं करना। इसके अंदर आपके अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज़ रहेंगी जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा हर क्लास के आपको PDF नोट्स मिलेंगे एंड PDF भी आपको दोनों तरह से मिलेंगे, एनोटेटेड और बिना एनोटेटेड। तो अगर प्लेन सपोज कीजिए आपने कोई एमसीक्यू का कोर्स लगाया और उसके अंदर आपने प्लेन PDF फाइल ले ली, तो आप बाद में उसको खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चंस याद हो गए।
एंड बाद में आप उसे अनएनोटेड जो एनोटेटेड है जिसमें टीचर्स ने आपको आंसर्स और रीजंस वहाँ कराए हैं उसके साथ मैच करके देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग कितनी करेक्ट थी। तो इस तरीके से आपकी एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। प्लस आपको जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं उनके भी हर एक चैप्टर के हर एक वीडियो के PDF नोट्स दिए जाते हैं। इसके अलावा आपका फुल सिलेबस कवरेज होता है। बहुत बार बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो अधूरा रह गया, सर ने एनसीईआरटीज नहीं कराई या कुछ नहीं कराया, कुछ ना कुछ किसी ना किसी कोचिंग पे कुछ रह जाता है। तो बहुत सारी कोचिंग्स जो है वो कंप्लीट भी करा देती हैं, लेकिन कुछ बच्चों का रह जाता है। लेकिन अनअकैडमी पे आपको पूरा पाठ्यक्रम कराया जाएगा, पूरा सिलेबस आपका कवर किया जाएगा। एंड इसके अंदर एक और एडवांटेज है, वो ये है कि अगर आपको लगता है किसी टीचर ने कोई टॉपिक मिस कर दिया या कोई टॉपिक आपको ठीक से समझ नहीं आया तो आप वो स्विच करके दूसरे टीचर का सेम टॉपिक सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। उसके अंदर भी आपको कोई रोक नहीं है, कोई आपके एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। एंड लास्टली आप सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो और ऑफलाइन भी देख सकते हो। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि किसी रिमोट एरिया में रहते हैं या फिर किसी भी रीज़न से वहाँ पे इंटरनेट की रिसेप्शन अच्छी नहीं आती। जैसे सपोज करो अभी साइक्लोन वगैरह आ गया था तो इंटरनेट रिसेप्शन जो थी बहुत सारे एरियाज़ में india में, वो कोस्टल एरियाज़ की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। उस केस में अगर आपने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपका सिलेबस, आपकी पढ़ाई नहीं रुकती और आप साथ के साथ उन चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो और आपका जो पढ़ाई का नुकसान है वो कहीं ना कहीं अवॉइड हो जाता है। प्लस आपका डाटा भी बचता है। तो अगेन क्योंकि आप बार बार अगर चलाओगे तो आपका डाटा यूज़ होगा, तो उस केस के अंदर आप एक बार ऑफलाइन सेव करके रख लोगे तो उसे जितनी मर्जी बात आप रिपीट पे चला सकते हो और ऑफलाइन सारी की सारी वीडियोज़ को देख सकते हो। तो ये अगेन एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस मैंने बताया आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए अनअकैडमी प्लस। अगर आपको लगता है कि अनअकैडमी प्लस का सब्सक्रिप्शन अच्छा है, आप हमारी वीडियोस देखते हो, हमारी क्वालिटी देखते हो, तो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग द कोड A N I seven. तो इस कोड से आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आपका जो नेट अमाउंट है वो काफ़ी कम आ जाता है। और मैंने आपको शुरू में भी जैसा बताया था, अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन इकट्ठे ले लेते हो तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक डिस्काउंट मिल रहा है और प्लस टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल रहा है यूजिंग द कोड A N I seven. तो अगेन ये बहुत अच्छी डील है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching this video and have a nice day.